2024 के चुनाव में BJP के नेतृत्व वाले एनडीए को मात देने के लिए विपक्ष ने रणनीति बनानी शुरू कर दी है। 23 तारीख को पटना में विपक्षी दलों की बैठक होने जा रही है, जिसमें 15 दलों के नेता एक मंच पर साथ बैठकर BJP को हराने के लिए रणनीति बनाएँगे। लेकिन इससे पहले यूपी में प्रमुख विपक्षी दल सपा के नेता Akhilesh Yadav ने एनडीए को हराने का फार्मूला बताकर BJP को परेशान कर दिया है। क्या कहा है Akhilesh Yadav ने, आइए देखते हैं। पटना में विपक्षी दलों की बैठक से पहले सपा के मुखिया Akhilesh Yadav ने बड़ा दावा करते हुए एनडीए को हराने का फार्मूला बताया है। चुनाव से पहले एक्शन मोड में आए अखिलेश ने 80 हराओ BJP हटाओ को नारा कुछ दिनों पहले ही दिया था। आपको बता दें कि यूपी में 80 सीटें लोकसभा की है और अखिलेश के 80 हराओ BJP हटाओ के नारे का मतलब है सभी सीटों पर BJP को हराकर दिल्ली की सत्ता की ओर कदम बढ़ाओ। अब इस नारे के साथ ही Akhilesh Yadav ने पीडीए की भी बात कही है। Akhilesh Yadav ने कहा है कि 2024 में एनडीए को पीडीए हराएगा। पीडीए मतलब पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। पीडीए को लेकर अखिलेश ने एक ट्वीट किया है। पीडीए मूल रूप से पिछड़े, दलित व अल्पसंख्यक के शोषण, उत्पीड़न व उपेक्षा के खिलाफ उठती हुई चेतना व समान अनुभूति से जन्मी उसी एकता का नाम, जिसमें हर वर्ग के वो सब लोग भी शामिल हैं जो मानवता के आधार पर इस तरह की नाइंसाफी के खिलाफ दलगत राजनीति से ऊपर उठकर सब इससे जुड़े। अखिलेश सभी दलों को पीडीए से जुड़ने का आह्वान कर रहे हैं। उनके इस आह्वान से BJP घबरा गई है। यूपी के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya ने Akhilesh Yadav पर हमला बोलते हुए कहा कि उनके पीडीए फॉर्मूले का मतलब है पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक नहीं, बल्कि पी का मतलब परिवारवाद, डी का मतलब दंगावान और ए का मतलब अराजकतावाद। Keshav Prasad Maurya के अनुसार सपा को बढ़ावा देने का मतलब है परिवारवाद, दंगावाद और अराजकता को बढ़ावा देना। BJP के इस जवाब से समझ आ रहा है कि विपक्षी एकता के कारण उस पर दबाव बढ़ रहा है। क्या इस दबाव में BJP सत्ता खो देगी, ये देखना दिलचस्प होगा। db live ki report.